Pregnancy में कई बार औरतों को थायराइड, बीपी, डायबिटीज़ जैसी शिकायत हो जाती है, लेकिन ये ऐसी शिकायतें क्यों होती हैं, इनका बच्चों की डेवलपमेंट में कुछ असर होता है या नहीं, इसके बारे में इस वीडियो में आज अच्छी तरह से समझेंगे। स्पेशली थायराइड की वजह से Pregnancy में क्या दिक्कत आ सकती है, उसके बारे में इस वीडियो में मैं डॉक्टर पल्लवी मेहता आपको अधिक जानकारी देना चाहूँगी। Pregnancy में थायराइड हार्मोन की बच्चे के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। Pregnancy के पहले तीन महीनों में ही बच्चे की ब्रेन की डेवलपमेंट होती है। ये ब्रेन की डेवलपमेंट माँ के अंदर मौजूद थायराइड हार्मोन की मदद से होती है। अगर माँ के शरीर में थायराइड हार्मोन नॉर्मल लेवल में हो तो बच्चे की ब्रेन की डेवलपमेंट काफ़ी अच्छी तरह से हो जाती है, लेकिन अगर माँ के शरीर में थायराइड की हार्मोन कम या ज़्यादा हो तो बच्चे के ब्रेन के डेवलपमेंट में दिक्कत आ सकती है। अगर माँ के शरीर में थायराइड की मात्रा कम हो, यानी कि माँ के शरीर में हाइपोथायरॉयडिज्म हो, तो बच्चे की आईक्यू कम हो सकती है। इसके अलावा बच्चे की साइकोमोटर डेवलपमेंट भी इम्पेयर हो सकती है, स्लो हो सकती है। ऑल्टरनेटली अगर माँ के शरीर में थायराइड इम्बैलेंस हो, स्पेशली अगर थायराइड की लेवल ज़्यादा हो, तो स्टिल बर्थ होने की संभावना बढ़ सकती है। मिसकैरेज की भी संभावना इस थायराइड हार्मोन की वजह से बढ़ सकती है। अगर माँ के शरीर में थायराइड हार्मोन कंट्रोल में ना हो, अनकंट्रोल्ड हाइपोथायरॉयडिज्म हो, यानी कि थायराइड की मात्रा ज़रूरत से कई गुना ज़्यादा कम हो, तो प्री टर्म डिलीवरी होने की संभावना होती है। प्री टर्म डिलीवरी यानी कि ड्यू डेट से कई दिन पहले ही डिलीवरी हो जाना। प्री टर्म डिलीवरी की तरह ही हाइपोथायरॉयडिज्म, खास तौर पे अनकंट्रोल्ड हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से बच्चे का वज़न काफ़ी ज़्यादा कम हो सकता है। लो बर्थ वेट बेबीज़ की शिकायत थायराइड के, के पेशेंट्स में, थायराइड के माओ में काफ़ी कॉमनली देखा जाता है। अनकंट्रोल्ड हाइपरथायरॉयडिज्म लाइफ थ्रेटनिंग माना जाता है। जी हाँ, अगर थायराइड हार्मोन ज़रूरत से कई गुना ज़्यादा मात्रा में माँ के शरीर में मौजूद है तो ये सिचुएशन बच्चे के लिए ही नहीं, माँ के लिए भी हानिकारक हो सकती है। ये सिचुएशन बच्चे और माँ दोनों के लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है। अनकंट्रोल्ड हाइपरथायरॉयडिज्म को थायराइड स्टॉर्म के नाम से पहचाना जाता है। ये सिचुएशन लाइफ थ्रेटनिंग और काफ़ी इमरजेंसी सिचुएशन होती है। थायराइड स्टॉर्म में बहुत ही तेज़ बुखार आ सकता है, डिहाइड्रेशन हो सकता है, माँ की हार्ट बीट बहुत इरेगुलर हो सकती है। माँ को शॉक नाम की एक सिचुएशन भी आ सकती है और इन सारी कंडीशंस की वजह से डेथ होने की यानी कि जान जाने की भी संभावना होती है। इसीलिए थायराइड स्टॉर्म एक लाइफ थ्रेटनिंग और एक इमरजेंसी सिचुएशन मानी जाती है। कई बार हमें ये भी पूछा जाता है कि अगर माँ को Pregnancy के दौरान थायराइड डिटेक्ट हुआ हो, चाहे वो हाइपर हो या हाइपोथायरॉयड हो, अगर माँ के शरीर में थायराइड की इम्बैलेंस डिटेक्ट हो गई हो तो क्या इसका असर बच्चे पे आ सकता है? तो इसका जवाब है कि अगर माँ रेगुलरली दवाइयाँ ले रही है तो शायद इसका असर बच्चे पे ना आए। माँ के शरीर में होने वाले थायराइड के इम्बैलेंस का असर बच्चे पे ना आने के लिए माँ को रेगुलरली थायराइड की मॉनिटरिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे ही Pregnancy डायग्नोस हो जाए, Pregnancy डिटेक्ट हो जाए, वैसे तुरंत माँ को थायराइड की जांच करवाना ज़रूरी होता है। Pregnancy के दौरान शरीर में रिक्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट, एनर्जी की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। इन रिक्वायरमेंट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, फुलफिल करने के लिए माँ के शरीर में होने वाला थायराइड ऑर्गन हल्का सा बढ़ सकता है, जिसकी मदद से माँ के शरीर में रिक्वायरमेंट्स काफ़ी आसानी से फुलफिल की जाए। लेकिन ये इंक्रीज अगर लिमिट में हो, ये इंक्रीज अगर ऑप्टिमम हो तो ही माँ के और बच्चे के डेवलपमेंट के लिए अच्छा होता है। इस थायराइड के इंक्रीज का रेगुलर मॉनिटरिंग करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। Pregnancy डिटेक्ट होते ही एक बार थायराइड की जांच करवाएं और फिर जैसे Pregnancy प्रोग्रेस होती है वैसे हर तीन महीने में एक बार थायराइड की टेस्ट ज़रूर करवाएं। थायराइड को नॉर्मलाइज करने के लिए ज़्यादातर मेथिमेजोल और टेपेजोल नाम के एमएमआई कैटेगरी के ड्रग्स का प्रिस्क्रिप्शन किया जाता है। ये ड्रग्स बहुत ही कॉमनली प्रिस्क्राइब्ड होते हैं, लेकिन ये ड्रग्स Pregnancy के पहले तीन महीने में अगर अवॉइड किए जाए तो बच्चे की डेवलपमेंट और भी ज़्यादा अच्छी हो सकती है। Pregnancy के पहले तीन महीनों में एमएमआईज को अवॉइड करके पीटीयू यानी कि प्रोपाइल थायोयूरासिल नाम के ड्रग्स का इस्तेमाल करके बच्चे की डेवलपमेंट, स्पेशली बच्चे की ब्रेन की डेवलपमेंट को अच्छी तरह से अचीव किया जा सकता है। पहले तीन महीनों के बाद वापस से एमएमआईज का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपको रेडियो एक्टिव आयोडीन का इस्तेमाल करने का सुझाव दिया गया है तो Pregnancy के दौरान इस दवाई को लिक्विड फॉर्म में या पिल फॉर्म में नहीं लिया जा सकता है।
इन दवाइयों को बंद करने के भी एक साल के बाद Pregnancy का प्रयास करें। अगर थायराइड हार्मोन ज़रूरत से कई गुना ज़्यादा बढ़ गया है या फिर थायराइड की साइज़, थायराइड के ऑर्गन की साइज़ कई गुना ज़्यादा बढ़ गई हो, तो आपके डॉक्टर आपको सर्जिकली थायराइड को थोड़ा कट करने का सुझाव दे सकते हैं, जिसकी मदद से शरीर में थायराइड के हार्मोन की बैलेंस मेंटेन की जा सकती है। जब थायराइड हार्मोन ज़रूरत से कई गुना ज़्यादा डेवलप होता है, तब उस कंडीशन को ग्रेव्स डिजीज़ के नाम से पहचाना जाता है। अगर किसी माँ को ग्रेव्स डिजीज़ की डायग्नोसिस की गई है तो उनके बच्चों में नियोनेटल ग्रेव्स डिजीज़ होने की संभावना बढ़ सकती है। ऐसे बच्चों को इनिशियल कुछ दिनों के लिए हॉस्पिटलाइजेशन और इंटेंसिव केयर की भी ज़रूरत पड़ सकती है। कई बार ग्रेव्स डिजीज़ की औरतों को सर्जरी का सुझाव दिया जाता है और इन्हें भी रेडियो एक्टिव आयोडीन का सुझाव दिया जा सकता है। इन औरतों के शरीर में कुछ एंटीबॉडीज़ मौजूद होती है जो क्रॉस ओवर करके बच्चे के शरीर में जा सकती है, जिसकी वजह से बच्चे को भी शिकायत हो सकती है, तकलीफ हो सकती है। इस इनिशियल तकलीफ को मैनेज करने के लिए, टैकल करने के लिए और बच्चे में लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट्स ना आने के लिए शुरुआत में बच्चे को हॉस्पिटलाइजेशन और इंटेंसिव केयर की ज़रूरत पड़ सकती है। ऑल इन ऑल, थायराइड के पेशेंट्स को Pregnancy के दौरान काफ़ी अच्छी तरह से ध्यान रखना चाहिए। अपने डॉक्टर को थायराइड की दवाइयाँ चालू है या नहीं इसके बारे में तुरंत बताएं। जैसे ही Pregnancy डिटेक्ट हो जाए वैसे जल्द से जल्द अपने डॉक्टर को अपनी सारी दवाइयों के बारे में इंफॉर्मेशन ज़रूर दें। Regular checkup, regular blood test के द्वारा आपका थायराइड हार्मोन नॉर्मल है या नहीं, नॉर्मल स्टेट में है या नहीं, ये समझना आपके और आपके बच्चे के अच्छे डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। Thank you.